नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि आपका KCC यानी Kisan Credit Card loan खाता NPA कब हो जाता है। जी हां, बहुत सारे किसानों को नहीं पता है कि KCC खाते से पैसा निकालने के कितने दिन बाद उनका जो KCC खाता है वो NPA यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बन जाता है, यानी NPA की कैटेगरी में चला जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसी विषय पर विस्तार से जानकारी देने वाले हैं कि आपका KCC खाता NPA कब हो जाता है। साथ ही जैसे ही आपका KCC खाता NPA होता है तो आपके पांच बड़े नुकसान होते हैं। जी हां दोस्तों, आर्थिक नुकसान, सामाजिक नुकसान और भी कई आपके नुकसान होते हैं, तो उसकी भी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, क्योंकि किसानों को नहीं पता है कि जब उनका KCC खाता NPA होता है तो उनको भविष्य में कौन-कौन से बड़े नुकसान झेलने पड़ते हैं। तुरंत तो उसके साइड इफेक्ट किसानों को नहीं समझ में आते हैं, लेकिन भविष्य में उसके जो बड़े नुकसान हैं वो आपको आगे चल करके भुगतने पड़ते हैं, तो उसकी भी जानकारी आपको हम इसी वीडियो में देने वाले हैं। साथ ही हम आपको यह भी बताने वाले हैं कि अगर आपका KCC loan खाता NPA हो गया है, आपके पास एक रुपया भी नहीं है अपने खाते को सही करने के लिए, आप चाहते हैं कि हम अपने इस KCC खाते को रेगुलर कर लें, स्टैंडर्ड कर लें, NPA से बाहर कर लें, लेकिन चूंकि आपके पास पैसा नहीं है, आपकी इच्छा है कि हम KCC खाते को NPA ना करें, लेकिन कभी-कभी किसानों की मजबूरी हो जाती है, उनका KCC खाता NPA हो जाता है, वो NPA से अपने खाते को बाहर नहीं कर पाते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको इसका भी सोल्यूशन देने वाले हैं कि अगर आपके पास एक रुपया भी नहीं है तब भी आप अपने KCC खाते को NPA से बाहर कर पाएंगे। जी हां, अपने KCC खाते को स्टैंडर्ड कर पाएंगे, रेगुलर कर पाएंगे। बैंक में एक ऐसी स्कीम होती है कि आप बिना एक रुपया जमा करे भी आप अपने KCC खाते को NPA से बाहर कर सकते हैं, अपने KCC खाते को स्टैंडर्ड कर सकते हैं, रेगुलर कर सकते हैं। यानी इन तीनों विषयों पर आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आपने भी एक KCC loan ले रखा है या फिर लेने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आज के वीडियो आपको पूरा जरूर देखना चाहिए। मेरा वादा है वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक है, आपको बहुत कुछ नया इस वीडियो से सीखने को मिलेगा अगर आपने एक KCC loan ले रखा है या फिर आगे लेने की सोच रहे हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के हेल्पफुल वीडियो मैं आप लोगों के लिए इस चैनल पर लाता रहता हूं। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले यह जान लेते हैं कि आपका KCC खाता NPA कब और कैसे हो जाता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, जब आप अपने KCC खाते से पैसा निकालते हैं और उसको आप ढाई वर्ष तक एक बार भी नील नहीं करते हैं, यानी अपने KCC खाते को क्रेडिट में नहीं लाते हैं, तो आपका KCC खाता NPA की कैटेगरी में चला जाता है। जी हां दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मान लीजिए आपने एक एक दो हज़ार बाईस को पैसे निकाले, यानी 1 जनवरी 2022 को आपने अपने KCC खाते से पैसे विड्रॉल किए और पूरा 22 हो गया, फिर पूरा 23 हो गया, 24 लग गया, 24 की जून आ गई। जब 24 की 30 जून हो जाएगी और आप अपने KCC खाते को एक बार भी पूरा नील नहीं करते हैं तो आपका KCC खाता जून 2024 में NPA की कैटेगरी में चला जाएगा। जी हां दोस्तों, ढाई वर्ष से पहले आपका KCC खाता NPA की कैटेगरी में नहीं जाता है। ढाई वर्ष तक बैंक इंतजार करता है कि आपका जो KCC खाता है वो सही रहे, ताकि किसान आ जाए। मान लीजिए कोई उसके ऊपर मुसीबत हो गई होगी, एक वर्ष में नहीं दे पाया तो दो वर्ष में दे देगा, दो वर्ष में नहीं दे पाया तो ढाई वर्ष में दे देगा। अगर जब, जब वो ढाई वर्ष तक भी बैंक नहीं जाता है तो उस दशा में उसका जो KCC खाता है वो NPA की कैटेगरी में चला जाता है, यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बन जाता है। यहां पर समझने वाली बात यह होती है मित्रों कि मान लीजिए आपने एक एक दो हज़ार बाईस को KCC से पैसे निकाले एक लाख रुपए, उसके बाद आपने उसी 2022 में दिसंबर तक या फिर बीच में ही आपने उसमें पचास हज़ार रुपए जमा कर दिए। अब आपका जो मौजूदा बैलेंस बचा पचास हज़ार प्लस उस पर जो ब्याज लग रहा है वो आपके ऊपर बकाया बसा। उसके बाद मान लीजिए आप फिर 2023 में उसमें बीस हज़ार रुपये और डाल देते हैं, उसके बाद फिर आप 23 के दिसंबर तक फिर आप बीस हज़ार डाल देते हैं, तो आपने कुल मिलाकर अब तक नब्बे हज़ार रुपये बैंक को वापस कर दिए हैं, लेकिन मूलधन आपका दस हज़ार रुपये रह गया है। अब मान लीजिए जैसे ही 2024 लगता है जनवरी में आप फिर दस हज़ार रुपये डाल देते हैं, तो आपने जितना लिया था उतना आपने बैंक को वापस कर दिया, लेकिन ब्याज आपने नहीं दिया है। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आपका जो KCC खाता है इस पर मान लीजिए अब तक दस हज़ार या बारह हज़ार रुपये ब्याज बढ़ गया है। अब अगर ये दस बारह हज़ार रुपये आप पूरा पे नहीं करेंगे तो आपका KCC खाता एक बार अभी जैसे ही जून 2024 आएगा वो NPA की कैटेगरी में चला जाएगा, यानी आपको पूरा पेमेंट फुल करना होता है अपने KCC खाते का। अगर आप एक रुपया भी छोड़ देते हैं तब भी आपका KCC खाता ढाई वर्ष में NPA की कैटेगरी में चला जाएगा। अब इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपने एक एक दो हज़ार बाईस को एक लाख रुपए निकाला था, आपने उसे पूरा पे कर दिया, लेकिन दस रुपए आपने छोड़ दिए, तो वो दस रुपए आपके खाते में चूंकि आउटस्टैंडिंग बैलेंस दिखा रहा है, इस दस रुपए की वजह से आपका खाता जून 2024 में NPA की कैटेगरी में चला जाएगा। तो कुल मिलाकर के आपको अपने KCC खाते को चाहिए कि प्रतिवर्ष एक वर्ष के अंदर ही आप अपने KCC खाते का पलटा करते रहें, लेते रहें, देते रहें, लेते रहें, देते रहें। आज जमा करिए, कल सुबह निकाल लीजिए। इससे आपको तीन परसेंट की सब्सिडी का भी लाभ मिलता रहेगा, कम ब्याज पर आपको KCC loan मिलता रहेगा, साथ ही आपकी क्रेडिट खराब नहीं होगी। तो दोस्तों इस तरह से आपका KCC खाता NPA की कैटेगरी में चला जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आपका KCC खाता NPA हो गया, आपके ऊपर कोई मुसीबत रही, कोई समस्या रही, या फिर जानबूझकर आपने KCC खाते में ढाई वर्ष तक पैसा नहीं जमा किया, तो आपका KCC खाता NPA हो गया। अब आपको कौन-कौन से नुकसान झेलने पड़ेंगे? तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं आपका जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो होता है आपका आर्थिक नुकसान। जी हाँ, अब आपको तीन परसेंट की जो सब्सिडी अभी तक मिल रही थी, आप समय से लेन देन कर रहे थे, तीन परसेंट प्रतिवर्ष आपको मार्च महीने में सब्सिडी मिल जाती थी। आपका जो भी ब्याज लगता था उसमें से तीन परसेंट आपका ब्याज के रूप में सब्सिडी आपकी वापस आ जाती थी, वो आपका मिलना बंद हो जाएगा, आपको सब्सिडी का लाभ नहीं मिलेगा। दूसरी चीज है, अभी तक आपको तीन लाख रुपए तक का KCC loan सिर्फ चार परसेंट की सालाना ब्याज दर पर उपलब्ध हो रहा था।
अब आपके ऊपर जो ब्याज दर चार्ज होगी NPA होने के बाद वो होगी साढ़े बारह परसेंट वार्षिक, यानी तीन गुने से अधिक ब्याज आपके इस KCC खाते पर अब लगने लगेगा। जहां पर एक साल का ब्याज दस हजार रुपए हो रहा था, वहां पर अब आपका जो ब्याज होगा वो पैंतीस हजार रुपए बनेगा जाकर के। साथ ही दोस्तों, जैसे ही KCC खाता आपका NPA होता है, आपके ऊपर कई सारे चार्जेस बैंक लगाता है। जैसे कि बैंक आपको नोटिस भेजेगा तो उसका चार्जेस हो गया, फिर मामला जैसे लोक अदालत में जाता है तो वकील साहब आपको नोटिस भेजते हैं, उसके जो चा-, लीगल चार्जेस होते हैं, ये सारे के सारे चार्जेस आपके KCC खाते में ही ऐड किए जाते हैं। तो कुल मिलाकर के आपके ऊपर एक भार बढ़ता जा रहा है और आपकी जो ब्याज दर है वो तो तीन गुने से अधिक पहले ही हो चुकी है। इसके अलावा दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आपने इस KCC खाते में ज़्यादा टाइम तक अपने खाते को NPA रखा तो बैंक इस खाते में आरसी भी जारी कर देता है, यानी रिकवरी सर्टिफिकेट जारी कर देता है। यानी ये जो खाता है इसे राजस्व विभाग को दे देता है कि आप इसकी वसूली करिए, हम इनकी वसूली नहीं कर पा रहे हैं। तो जैसे ही राजस्व विभाग के पास ये खाता जाता है, मान लीजिए आपका जो बकाया बैलेंस है वो तीन लाख रुपए है, अगर आज आप जाएं बैंक जमा करने तो तीन लाख में आपका काम खत्म हो जाएगा। लेकिन जैसे ही बैंक ने आरसी जारी किया, ये राजस्व विभाग के पास चला गया, तो राजस्व विभाग इसमें दस परसेंट कलेक्शन चार्ज ले लेगा। यानी अब आपको ये लोन तीन लाख तीस हजार जमा करना होगा, यानी तीन लाख का दस परसेंट तीस हजार रुपए, तो दस परसेंट आपको अमाउंट एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, वो आपको राजस्व विभाग को देना होगा कलेक्शन चार्ज के रूप में। तो कुल मिलाकर के आपका ये भी एक आर्थिक नुकसान होता है। तीसरी चीज होती है, आपका सिबिल स्कोर लो होने लगता है। जैसे ही आपका KCC खाता NPA हुआ, आपका सिबिल स्कोर गिरना शुरू हो जाएगा। अब आपको भविष्य में किसी भी बैंक से कोई भी लोन की आवश्यकता होगी या आप कोई वस्तु खरीदना चाहते हैं, ईएमआई पर मान लीजिए आप एक मोबाइल ही लेना चाहते हैं, तो भी आपको नहीं मिलेगा। आपसे बोला जाएगा कि आपकी क्रेडिट हिस्ट्री खराब है, आपने अपने पिछले लोन को सही से पे नहीं किया है, आपका कोई लोन खाता NPA चल रहा है। तो उस दशा में आपको कोई भी बैंक या कोई भी एनबीएफसी या कोई भी संस्था, कोई भी कंपनी लोन देने को तैयार नहीं होगी। आपके ऊपर कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, आपको कहीं से कोई भी लोन नहीं मिल पाएगा, तो आपका सिविल स्कोर खराब हो जाता है। चौथी चीज होती है कि आपको फसल बीमा के लाभ से वंचित रखा जाता है। जो भी KCC के खाते NPA की कैटेगरी में चले जाते हैं उनको फसल बीमा का लाभ नहीं दिया जाता है। तो अगर आपके क्षेत्र में प्राकृतिक आपदा आ गई, आप देखेंगे कि आपकी पड़ोसी को फसल बीमा का क्लेम मिल गया है, आपके इस पड़ोसी को फसल बीमा का क्लेम मिल गया है, एक आप ही ऐसे बचे हैं जिन्हें फसल बीमा का क्लेम नहीं मिला है, क्योंकि आपके खाते से फसल बीमा का प्रीमियम ही डेबिट नहीं किया गया था, यानी आपकी फसलों का फसल बीमा नहीं किया गया क्योंकि आपका KCC खाता NPA की कैटेगरी में पड़ा हुआ था। इसके अलावा दोस्तों, उसी बैंक में अगर आपके और भी लोन हैं, फिर चाहे वो बिजनेस लोन हो, पर्सनल लोन हो, कार लोन हो, होम लोन हो, अन्य कोई भी अगर उस बैंक में आपका लोन है KCC के अलावा, तो वो भी लोन खाता आपका NPA की कैटेगरी में चला जाएगा। जिस दिन आपका KCC खाता NPA होगा उसी दिन आपका दूसरा लोन भी NPA हो जाएगा। आपके उस बैंक में दो लोन होंगे तो दो NPA होंगे, पांच होंगे तो पांचों NPA होंगे। कुल मिला के एक ग्राहक की एक ही कस्टमर आईडी होती है और उसी कस्टमर आईडी से उसके सभी अकाउंट ओपन किए जाते हैं। फिर चाहे उसका सेविंग अकाउंट हो, उसका एफडी अकाउंट हो, उसका आरडी अकाउंट हो, उसके लोन अकाउंट हो, चाहे वो kcc loan हो, बिजनेस लोन हो, प्रॉपर्टी लोन, कोई भी लोन हो एक्स वाई जेड, तो उस बैंक में उस किसान के, उस ग्राहक के जितने भी खाते होंगे सबके सब NPA की कैटेगरी में चले जाएंगे। भले ही आप उस लोन को कल ही ओपन कराए हो, आप टाइम टू टाइम इंस्टॉलमेंट दे रहे हैं, आपने कभी भी उस खाते में कोई भी डिफॉल्ट नहीं किया है, उसके बाद भी आपका वो लोन खाता भी NPA हो जाएगा, क्योंकि आपकी जो कस्टमर आईडी है वो NPA हो चुकी है। सीधे कस्टमर आईडी NPA होती है और जब कस्टमर आईडी NPA होती है तो आपके जितने भी लोन होते हैं सभी NPA हो जाते हैं और सभी पर NPA की जो ब्याज दर होती है दो गुने तीन गुने वो चलने लगती है। तो आपका बहुत बड़ा नुकसान होता है। KCC के साथ अगर अन्य लोन है तो वो सभी के सभी लोन आपके NPA हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपका जो सेविंग अकाउंट होता है बैंक उसे भी फ्रीज कर देता है। जैसे ही आपका KCC खाता NPA होगा, उस बैंक में आपका जो भी सेविंग अकाउंट यानी बचत खाता है बैंक उसे फ्रीज कर देता है, यानी आपका जो लेन देन है वो प्रभावित हो जाता है, आपके लेन देन रुक जाते हैं। तो कुल मिलाकर के ये थे बड़े नुकसान जो आपको झेलने पड़ते हैं जैसे ही आपका KCC खाता NPA की कैटेगरी में जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि आप अपने KCC खाते को NPA से बाहर करना चाहते हैं, रेगुलर करना चाहते हैं, अपने KCC खाते को स्टैंडर्ड करना चाहते हैं, लेकिन आपके पास पैसा नहीं है। तो दोस्तों हम आपको अब विकल्प बता देते हैं कि यहां पर दो कंडीशन होती है। एक कंडीशन होती है कि किसान के पास में कुछ पैसा है, मान लीजिए उसके पास पाँच दस हजार रुपए है, तो चाहता है कि हम KCC से अपने NPA से बाहर कर दें KCC खाते को, लेकिन बैंक चूंकि उसका बकाया तीन लाख रुपए है, बैंक कह रहा है एक दिन के लिए आप तीन लाख रुपए लाइए, अगले दिन आप निकाल लीजिए, हम आपके KCC खाते को NPA से बाहर कर देंगे, आपके खाता को रेगुलर कर देंगे। लेकिन किसान के पास तीन लाख रुपए नहीं हो पा रहे एक दिन के लिए, तो उस स्थिति में उस किसान को क्या करना चाहिए। दूसरी स्थिति यह होती है कि किसान के पास एक भी रुपया नहीं है, वो किसी मुसीबत में फंस गया, कोई बीमारी के चक्कर में पड़ गया या उसकी कोई फसल बर्बाद हो गई, तो उसके चक्कर में उसके पास एक भी रुपया नहीं है और वो चाहता है कि हम अपने खाते को NPA से बाहर कर लें। तो हम इन दोनों स्थितियों की जानकारी आपको देने वाले हैं कि जिस किसान के पास एक रुपया नहीं है वो भी NPA से बाहर हो सकता है और जिसके पास कुछ पैसा है वो भी NPA से बाहर हो सकता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जिस किसान के पास कुछ पैसा है वो किस तरह से NPA से बाहर हो सकता है। अब मान लीजिए कोई किसान है जिसकी KCC की जो लिमिट है वो तीन लाख रुपए है, तो उसकी जो फाइनल लिमिट है वो तीन लाख रुपए है, लेकिन उसने आज से तीन साल पहले जब KCC बनवाया था तो उसकी पहले साल की जो लिमिट थी वो थी ढाई लाख रुपए और उसकी जो फाइनल लिमिट थी पांचवें साल की वो थी वहां पर उसकी तीन लाख रुपए। अब उसने ढाई लाख रुपए की लिमिट थी तो उसको मैक्सिमम ढाई लाख रुपए ही मिल सकता था। उसने ढाई लाख रुपए अपने KCC से निकाले होंगे आज से ढाई साल पहले या तीन साल पहले। उस दशा में उस KCC खाते में ब्याज लग लग करके उस KCC खाते का जो बैलेंस हो गया है वो मान लीजिए दो लाख नब्बे हजार रुपए हो गया है। अब किसान के पास सिर्फ पाँच दस हजार रुपए हैं कि वो अपने KCC खाते को सही करना चाहता है, तो उस स्थिति में क्या हो सकता है वो मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले अब मान लीजिए कि उसके पास दो लाख, उसके पास पाँच दस हज़ार रुपए हैं और उसके खाते की आज की डेट का जो बकाया बैलेंस है वो दो लाख नब्बे हज़ार रुपए है, यानी उसने ढाई लिया था, चालीस हज़ार रुपए ब्याज बढ़ गया और दो लाख नब्बे हज़ार रुपए उसके ऊपर बकाया है। उस स्थिति में उस किसान को यह करना चाहिए कि उसकी जो तीसरे साल की लिमिट होगी वो लगभग दो लाख अस्सी हज़ार रुपए होगी। अगर पहले साल की लिमिट उसकी ढाई लाख है तो निश्चित रूप से उसकी जो तीसरे या चौथे साल की लिमिट होगी वो दो लाख अस्सी हज़ार या दो लाख नब्बे हज़ार होगी और पांचवें साल की लिमिट उसकी तीन लाख रुपए होगी। तो उस दशा में बैंक जाइए, आप बैंक के जो शाखा प्रबंधक हैं उनसे मिलिए, उनसे अपनी समस्या बताइए, उनसे बोलिए कि महोदय हमारे तीसरे साल की लिमिट खोल दीजिए, क्योंकि मैंने ढाई लाख निकाला था तो पहले साल की लिमिट हमारी ढाई लाख थी, हमारी तीसरे साल की लिमिट दो लाख नब्बे हज़ार है या दो लाख अस्सी हज़ार है, तो आप हमारी तीसरे साल की लिमिट खोल दीजिए, क्योंकि KCC लिए हुए हमारा तीसरा वर्ष चल रहा है। तो वो आपकी KCC की तीसरे साल की लिमिट खोल देंगे। उनको आपको ये भी बताना है कि मेरा बकाया दो लाख नब्बे हज़ार है, दो लाख अस्सी हज़ार हमारी तीसरे साल की लिमिट है, दस हज़ार रुपये हम अपने पास से लाए हैं, दस हज़ार रुपये हम इस खाते में डाल देंगे, तो आप दो, दो लाख अस्सी हज़ार ये दस हज़ार हम लाए हैं, दो नब्बे हो जाएगा, तो हमारे खाते का रोल ओवर हो जाएगा, पलटा हो जाएगा। लेकिन ये फैसिलिटी कुछ ही बैंक देते हैं पलटा करने की, सभी बैंक नहीं देते हैं। जो बैंक आपको ब्याज डाल करके KCC खाते का रोल ओवर करा देते हैं, उसी बैंक में आपका ये KCC खाता NPA से बाहर हो जाएगा। तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं, अगर आपका बैंक ये फैसिलिटी देता है कि आप ब्याज भर का पैसा डाल करके अपने KCC खाते का रोल ओवर कर सकते हैं, तो उस दशा में आपका एक KCC खाता NPA से बाहर हो जाएगा, आपका खाता रेगुलर मोड में आ जाएगा। आपकी जो ब्याज दर साढ़े बारह परसेंट वार्षिक थी, अब वो चार परसेंट वार्षिक पर आ जाएंगी। अब हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए कोई किसान है जिसके पास एक रुपया भी नहीं है और उसका KCC खाता NPA है, वो अपने KCC खाते को सही करना चाहता है, तो किस तरह से सही कर सकता है, बैंक में ऐसी कौन सी स्कीम होती है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, बैंकों में एक स्कीम होती है रिकनेक्ट नाम से। रिकनेक्ट, इसमें क्या करना होता है कि मान लीजिए कोई किसान है जिसने आज से तीन साल पहले तीन लाख रुपए का KCC loan लिया था, आज की डेट में उसके ऊपर तीन लाख पचास हजार रुपए का KCC loan बकाया है, उसका KCC खाता NPA हो चुका है। अब वो चाह रहा हम सही कर लें, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, बैंक जाना, उनसे बोलना है कि महोदय रिकनेक्ट स्कीम में हमारे इस KCC खाते को NPA से बाहर कर दीजिए, हमारे पास पैसा नहीं है, हम इसे सही करना चाहते हैं। तो वहां पर आपको स्थिति को देखते हुए, आपकी स्थिति को देखेंगे, समझेंगे कि हाँ वास्तव में आपकी स्थिति है ऐसी, आप देने के लायक नहीं है, तो वो आपसे बोल देंगे ठीक है आप अपनी ज़मीन के जो कागज़ हैं दोबारा ले आइए। तो आपको अपनी ज़मीन के जैसे इंतखाब खसरा, ये आपको दोबारा देने होंगे, नए कागज़ आपको देने होंगे और आपकी फिर से नई KCC की फाइल बन जाएगी। जब तीन साल पहले आपकी KCC की लिमिट उतनी ज़मीन पर तीन लाख रुपए बनी थी, तो निश्चित रूप से आज की डेट में जब आपकी KCC की लिमिट बनाई जाएगी उतनी ही ज़मीन पर, तो वो लगभग पाँच लाख रुपए बनेगी। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि फसल वित्तमान यानी जो स्केल ऑफ फाइनेंस होता है वो प्रतिवर्ष बढ़ता रहता है। तो तीन साल पहले जो फसल वित्तमान था वो अब बढ़ चुका है, तो अब आपको उतनी ही ज़मीन पर ज़्यादा KCC loan मिल पाएगा। यानी अब आपकी जो KCC की लिमिट उसी ज़मीन पर बनेगी वो हो जाएगी पाँच लाख रुपए।
उससे बैंक क्या करेगा कि उस पाँच लाख रुपए से साढ़े तीन लाख रुपए बैंक अपने उस पुराने लोन को अदा कर लेगा, जिससे आपका जो KCC खाता NPA में चल रहा था वो NPA से बाहर हो जाएगा, वो KCC खाता आपका बंद हो जाएगा। उसके बाद आपका जो नया KCC खाता खोला गया है, इस खाते से अगर आपको आवश्यकता है तो कुछ पैसे आप विड्रॉल भी कर पाएंगे, क्योंकि आपकी अब आपकी जो लिमिट है वो पाँच लाख रुपए की हो गई या साढ़े चार लाख रुपए की है। तो वो बैंक पर डिपेंड करता है, बैंक आपको पैसे निकालने देगा या नहीं निकालने देगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं यहाँ पर कि बैंक आपको पैसे विड्रॉल करने दे, क्योंकि बैंक को पता है कि आपने जो पैसा आज से तीन साल पहले लिया था वो आपने उसमें एक रुपया भी आपने वापस नहीं किया है। तो हो सकता है बैंक अपने KCC खाते को तो सही कर लेगा, उसे क्लोज कर देगा, जो भी पैसा होगा उसे निकाल लेगा और इस KCC को बंद कर देगा। लेकिन अब आपको विड्रॉल करने देता है या नहीं देता है ये बैंक के विवेक पर निर्भर करता है, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको मिल जाएगा। लेकिन ज़्यादातर केसेज में देखा गया है अगर आपकी स्थिति खराब है तो बैंक के जो अधिकारी होते हैं वो आपको पैसे भी विड्रॉल करने देते हैं कि ठीक है, अगर आपका कोई काम रुक रहा है तो दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख रुपए आप विड्रॉल कर लीजिए, क्योंकि अब आपकी जो KCC की लिमिट है वो तीन की जगह पाँच लाख रुपए हो गई है। अब आप पाँच लाख रुपए तक अपने इस KCC खाते से पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। अब अगले ढाई साल बाद ही आपका ये KCC खाता फिर NPA हो जाएगा। इस चीज़ को आपको दिमाग में रखना है, उस हिसाब से ही आप पैसे विड्रॉल करिए, क्योंकि आज तो आपकी लिमिट पाँच लाख रुपए हो गई है। आगे फिर जब ढाई साल बाद आपका KCC खाता अगर नहीं जमा करेंगे तो ये फिर NPA हो जाएगा। उस दशा में फिर आप बैंक जाएंगे, उनसे बोलेंगे रिकनेक्ट स्कीम में हमारे इस KCC खाते को सही कर दीजिए, तो फिर आपकी जो KCC की लिमिट होगी वो सात लाख रुपए हो जाएगी। इसी तरह बढ़ते बढ़ते आप अपने ऊपर कर्ज का बोझ बढ़ाते जाएंगे, लेकिन बैंक का पैसा आप अदा नहीं कर पाएंगे। और अंत में ऐसा समय आएगा कि हो सकता है आपकी ज़मीन आपको बेचना पड़ जाए, तब आपको KCC loan अदा करना पड़े। तो जब भी आपको ज़रूरत हो तभी आप KCC loan लीजिए, और जहां आपको ज़्यादा जेन्युइन ज़रूरत हो तब आप उस पैसे को लगाइए। इधर उधर आप किसी बैंक से लोन लेकर के पैसा मत खर्च करिए, वरना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।